नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोग का करंट अफेयर डेली बेस पे चलाया जा रहा है। ये आपका सेट नंबर देखेंगे तो तेरह सेट नंबर है। आपका टोटल 25 सेट इसमें दिया हो गया है। अगर आप इसको 25 सेट को कंप्लीट कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपका जो करंट अफेयर का जो आपका बेसिक होता है वो आपको पता भी हो जाएगा, प्लस आप कोई भी एग्जाम यहाँ से बेहतर तरीके से क्लियर कर पाएंगे, क्योंकि इसमें जो 25 सेट दिया गया है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। आप इसको शुरू से अंत तक लगाइएगा और अपना स्कोर बताइएगा कि इन 50 प्रश्न में से आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप लिंक में जाइए, यानी डिस्क्रिप्शन लिंक में, वहाँ पे आपको पूरा Edu teria का बुक डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। वहाँ से जा करके पूरा बुक को आप डाउनलोड करके दोबारा घर पे रिवीजन कर सकते हैं। प्लस आपको 25 प्रैक्टिस सेट मिलेगा और आपका जो हर एक टॉपिक से आ, कुछ जैसे जनसंख्या हो गया, उसके बाद आपका जीआई टैग हो गया, उसके बाद आपका राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति, मतलब जिस तरीके से आपका दिया रहता है चैप्टर बाय चैप्टर सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला कहता है, ब्राजील द्वारा विकसित पहले पृथ्वी अवलोकन उपग्रह का नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अमेजोनिया वन। याद रखिएगा अमेजोनिया वन आपका आंसर यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, सितंबर 2020 में जारी फीफा रैंकिंग के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? इनमें से बताना है कि आपका जारी फीफा रैंकिंग के संबंध में कौन सा कथन सही है। चलिए आपने आंसर कर दिया होगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। प्रथम स्थान आपका बेल्जियम को प्राप्त हुआ है, सेकंड स्थान आपका देखा जाए यानी दूसरा देखा जाए तो आपको भारत को 109वां स्थान प्राप्त हुआ है। तो याद रखेंगे आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है कि भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नौका को अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार गुस्ताव ट्रॉव अवार्ड से सम्मानित किया गया, जिसका नाम क्या है? चलिए बताइए, सभी लोग का आंसर यहाँ पे सही आना चाहिए, क्योंकि आप सभी लोग बहुत दिनों से प्रैक्टिस कर रहे हैं तो अब तक तो करंट अफेयर क्लियर हो जाना चाहिए। तो आपका ए आंसर हो जाएगा आदित्य, याद रखिएगा ए आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। क्वेश्चन नंबर फोर, बिहार के किन महिलाओं को 8 मार्च 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा वीणा देवी, उसके बाद आपका भावना कंठ। तो इस तरीके से देखा जाए तो आपका आंसर यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं, भारत की पहली liquefied liquefied compressed natural gas यानी एलएनजी बस सेवा की शुरुआत किस राज्य में की गई है? चलिए बताइएगा आंसर। तो आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का क्या, याद रखिएगा केरल आपका आंसर हो जाएगा, यानी बी आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसवां एशियाई खेल 2026 का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा?
तो ये आपका किया जाएगा नागोया में, याद रखिएगा नागोया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए एबल प्राइज 2020 किसे प्रदान किया गया है? प्रदान किया गया है ए और बी दोनों, यानी हिलेल फुरस्टेनबर्ग को, उसके बाद ग्रेगरी मार्गुलिस को। याद रखिएगा डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है देख लेते हैं। कहता है कि मार्च 2020 में प्रकाशित पुस्तक एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ किसके जीवन पर आधारित है? तो आंसर आपका हो जाएगा मनोहर पर्रिकर। याद रखिएगा आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मार्च 2020 में चापचार कुट महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन ए मिजोरम। याद रखिएगा मिजोरम आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है किस औद्योगिकी संस्थान में भारत का पहला वैश्विक हाइपरलूप पॉड स्पर्धा स्पर्धा का आयोजन किया जाएगा? चलिए बताइएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ से बनता है, तो आईआईटी मद्रास हो जाएगा। याद रखिएगा आईआईटी मद्रास। हाल ही में ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन 2020 का आयोजन निम्न में से किस शहर में किया गया है? तो ये आपका किया गया है, याद रखिएगा मुंबई में। यानी ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन 2020 का देखा जाए तो आपका मुंबई में किया गया है। सुपर थर्टी योजना का संबंध किस राज्य से है? चलिए बताइएगा आंसर। चलिए बताइएगा आंसर इसका। सुपर थर्टी योजना का संबंध किस राज्य से है? तो याद रखेंगे सभी लोग, आंसर आपका हो जाएगा उत्तराखंड। याद रखिएगा उत्तराखंड। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय मैराथन पुलिस हेल्थ रन का आयोजन किस राज्य की पुलिस ने किया है? वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आपका Bihar Daroga Mains या फिर पीटी है तो यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, ए आपका राइट आंसर हो जाएगा पुलिस हेल्थ रन, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2020 में कितना नया स्मार्ट सिटी बनाने का प्रस्ताव रखा गया है? चलिए बताइए आंसर। तो आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा पाँच, याद रखिएगा पाँच आपका यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है वर्ष 2020 में कितने लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर आप होका हो जाएगा सात, याद रखिएगा पद्म विभूषण से सात लोगों को सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है किस देश की सहायता के लिए भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन वेनिला की शुरुआत की है? वेनिला, देखिए अगर इसका आप उत्तर करेंगे तो उत्तर क्या हो जाएगा? याद रखिएगा आपका मेडागास्कर हो जाएगा, आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिसंबर के अंतिम सप्ताह में हिंद महासागर में आए चक्रवात का नाम दिया गया है।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका पवन। याद रखिएगा पवन नाम दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 18, ऑपरेशन नंबर प्लेट अभियान किसके द्वारा चलाया जा रहा है? चलिए सभी का आंसर यहाँ पे राइट आंसर आना चाहिए। याद रखिएगा रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ के द्वारा यह आपका ऑपरेशन नंबर प्लेट चलाया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 19 कहता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस शहर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में बनाए गए संग्रहालय का उद्घाटन किया है? कहाँ पर? चलिए बताइए कौन से शहर में? तो याद रखिएगा नई दिल्ली में। आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में मान बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2019 से किसे प्रदान किया गया है? यानी 2019 आ, मान बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार के बारे में पूछा गया है। चलिए सभी का आंसर यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका जोखा अलहारती हो जाएगा। ए आपका आंसर यहाँ पे हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 21 कहता है कि हाल ही में राम जेठमलानी का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो याद रखिएगा उनका संबंध किस क्षेत्र से है, तो आपका वकालत हो जाएगा। ए आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का, जिसने भी ऑप्शन ए बताया है। रेस नामांक उच्च शिक्षा मॉड्यूल किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? तो करेक्ट आंसर सभी का हो जाएगा राजस्थान। याद रखिएगा राजस्थान आपका उत्तर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23, बीसीसीआई द्वारा हाल ही में किसे भारतीय टीम का नया प्रायोजक घोषित किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में ये प्रश्न तो पक्का पूछा ही जा सकता है, क्योंकि अभी आईपीएल के बारे में, सॉरी बीसीसीआई के बारे में ये चर्चा में भी रहा है, तो याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे देखा जाएगा बैजू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बैजू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 24, mind master winning lessons from a champion's life पुस्तक के लेखक कौन हैं? चलिए बताइए आंसर। तो आपको पता ही होगा विश्वनाथ आनंद हो जाएंगे, यानी बी आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, प्रेस की आज़ादी पर हमला, सॉरी माफ़ कीजिएगा, प्रेस की आज़ादी पर पहला वैश्विक सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो याद रखिएगा आंसर आपका लंदन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लंदन। सभी को याद होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 26, भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली क्रूज बोट किस राज्य में शुरू की जाएगी? तो यह आपका शुरू किया जाएगा केरल में। कहाँ पे? केरल में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में सॉवरेन इंटरनेट कानून को लागू किया गया है? सॉवरेन, तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा रूस। क्या हो जाएगा? रूस आपका आंसर हो जाएगा। पीवी सिंधु ने वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 का खिताब किसे हरा करके जीता है? चलिए बताइए आंसर। तो याद रखिएगा 28 का आंसर आपका हो जाएगा नोजोमी ओकुहारा। याद रखिएगा नोजोमी ओकुहारा, ये आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे सभी लोगों का। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी सीपीआई का नया आधार वर्ष क्या है? तो नया आधार वर्ष देखा जाए तो वर्ष 2012 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30, पीएम मोदी ने अपनी भूटान यात्रा के दौरान कितने मेगावाट मांग मांगदेछू जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन किया है? तो याद रखिएगा सभी लोग, 30 का आंसर आपका हो जाएगा 720 मेगावाट, सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पर्या पर्यावरणीय विदों ने निम्न में से किस शहर के 2050 तक जल में समा जाने की संभावना व्यक्त की है? तो इसका आंसर याद रखिएगा आपका जकार्ता हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जकार्ता। मोहम्मद जहूर खयाम जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो देखिए वह किस क्षेत्र से संबंधित थे तो याद रखिएगा संगीत से वे रिलेटेड माने जाते हैं, यानी ये आपका आंसर हो जाएगा। तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन जनवरी 2020 में कहाँ पे किया जाएगा या पे किया गया? तो इसका राइट आंसर 33 का देखा जाए तो आपका क्या हो जाएगा? याद रखिएगा सभी लोग, सी हो जाएगा गुवाहाटी। अगला क्वेश्चन है कि लेसन्स लाइफ टॉट मी अनवांगली किसकी आत्मकथा है? अनवांगली, चलिए बताइए। देखिए इसका राइट आंसर सभी को पता ही होगा, आपका अनुपम खेर का हो जाएगा। याद रखिएगा अनुपम खेर का। अगला क्वेश्चन है, कहता है भारत के 50वें राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का नवंबर महोत्सव का नवंबर 2019 में आयोजन स्थल कौन सा है? चलिए बताइए। तो याद रखिएगा आप सभी लोग का आंसर यहाँ पे गोवा हो जाएगा, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। क्वेश्चन नंबर 36, भारत सरकार द्वारा क्षय रोग से उन्मूलन के लिए किस संस्था के साथ ऋण समझौता किया है? तो देखिए याद रखेंगे सभी लोग, आंसर आपका वर्ल्ड बैंक हो जाएगा, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 37, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा किस जानवर के लिए डीएनए डाटाबेस बनाने हेतु परियोजना की घोषणा की है?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गेंडा। याद रखिएगा ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है श्रेयस योजना किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? श्रेयस यो, योजना जो है आपका कौन से मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? तो याद रखिएगा मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा ये आपका शुरू किया गया, यानी आपका बी आंसर हो जाएगा। विश्व विकलांगता दिवस कब मनाया जाता है? चलिए बताइए आंसर। 39 का आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए 39 का आंसर देखा जाए तो 3 दिसंबर हो जाएगा, यानी आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। फेक न्यूज पर काबू पाने के लिए किस देश की सरकार एक कानून पारित किया है? तो देखिए 40 का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी सिंगापुर। याद रखिएगा सिंगापुर आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आईएमएफ के अनुसार जारी रिपोर्ट 2020 तक दुनिया का सबसे तेजी से वृद्धि करने वाला देश कौन सा बन गया है? चलिए बताइए आंसर। तो याद रखिएगा सभी लोग, आंसर आपका हो जाएगा युआना, सॉरी गुआना आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 42, मध्य प्रदेश में आयोजित मिर्च महोत्सव में किस राज्य के खोला, याद रखिएगा खोला मिर्च को जीआई टैग प्रदान किया गया है? कोई खोला मिर्च होगा तो याद रखिएगा 42 का आंसर आपका सी हो जाएगा गोवा में। गोवा आपका खोला मिर्च से संबंधित है, उसी को जीआई टैग मिला है अभी, ठीक है। सितंबर 2020 में पांचवां बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ पे प्रस्तावित है? तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी श्रीलंका में। याद रखिएगा श्रीलंका आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। रणजी ट्रॉफी 2020 का विजेता कौन सा टीम रहा है? चलिए बताइए आंसर। 44 का आंसर क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा आंसर आपका सौराष्ट्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2020 में सिडबी द्वारा उद्यमियों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस ट्रेन की शुरुआत की गई है? तो ये शुरुआत किया गया है स्वावलंबन एक्सप्रेस। याद रखिएगा डी राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। क्वेश्चन नंबर 46, 26 मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन किस देश के द्वारा कराया गया है? चलिए बताइए आंसर। तो इसका देखिए 46 का आंसर देखा जाए तो आपका आंसर ए हो जाएगा सऊदी अरब। याद रखिएगा सऊदी अरब आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर द्वारा गठित राष्ट्रीय कार्यबल द्वारा कोरोना वायरस के लिए किस दवा की सिफारिश की गई है? चलिए बताइए आंसर।
तो इसका आंसर आपका हो जाएगा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन। याद रखिएगा हाइड्रोक्सो हाइड्रोक्सोक्लोरोक्वीन, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। 22 मार्च 2020 को मनाए गए जल दिवस का थीम क्या था? अभी 22 मार्च को मनाया गया था आपका जल दिवस, तो उसका थीम भी याद होना चाहिए आप सभी लोग को। तो water and climate change, B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2020 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें से आपका एक ही कथन सही नहीं है, वो है आपका तीसरा, सॉरी दूसरा कहता है, दूसरा कहता है कि इस खेल में दिल्ली यूनिवर्सिटी विजेता रहा है, ये आपका गलत हो जाता है। ठीक है, अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? अब ये आपको करना क्या है, कमेंट में बताना है कि मुख्यमंत्री का मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री, राज्यपाल, आपको दोनों कमेंट में बताइए कि आप सभी लोग को पता है या फिर आपको राज्यपाल मुख्यमंत्री पढ़ना जरूरी है इस टाइम। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलते हैं।